शाम छह बजे के साथ ही बिहार की बड़ी खबरों को लेकर मैं आपके साथ हूं। शुरुआत करते हैं उस खबर की जो जिसकी चर्चा तो असम में हो रही है, लेकिन जिसकी आंच bihar tak पहुंच गई है। हम बात कर रहे हैं NRC की। NRC यानी नेशनल जो सिटीजनशिप को लेकर के जो बातचीत चल रही है, यानी राष्ट्रीय नागरिकता रजिस्टर को लेकर के जो बातचीत चल रही है, उस पर हम बात कर रहे हैं। असम में इसका फाइनल ड्राफ्ट तैयार कर लिया गया है, कहा जा रहा है, लेकिन बीजेपी अब किशनगंज से इसकी शुरुआत करने की मांग कर रही है। बीजेपी कह रही है कि किशनगंज में बड़ी संख्या में बांग्लादेशी शरणार्थी हैं, जिसकी वजह से वहां पे जनसंख्या तेजी से बढ़ी है और अब जो NRC है उसकी शुरुआत, उसके सर्वे की शुरुआत किशनगंज से होनी चाहिए, यानी बिहार से होनी चाहिए। आपको हम बता दें कि कल जेडीयू ने ये कहा था, जेडीयू के जो मंत्री हैं श्याम रजक, उन्होंने ये कहा था कि बिहार में NRC की कोई ज़रूरत नहीं, NRC जैसी कोई बात ही नहीं, यानी बांग्लादेशी शरणार्थी यहाँ नहीं है। कुछ इस तरह की बात उन्होंने कहने की कोशिश की थी। लेकिन आज बीजेपी के कोटे से बिहार सरकार के मंत्री हैं विनोद सिंह, उन्होंने कहा कि बांग्लादेशी शरणार्थी बड़ी संख्या में है किशनगंज में और बिहार के सीमांचल के हिस्सों में है, इसीलिए इस पर बिहार में सर्वे किया जाना चाहिए। खासतौर से किशनगंज की उन्होंने बात कही है, वहां पे सर्वे किया जाना चाहिए और इसके साथ ही यहाँ पर जो लोग हैं उन्हें चिन्हित किया जाए, उन्हें बाहर किया जाए, क्योंकि ये लोग बड़ी संख्या में अपराध को अंजाम दे रहे हैं। उन्होंने ये कहा कि ये अपहरण से लेकर के बड़े-बड़े जो, जो आतंकवादी घटनाएं हैं उसमें साथ दे रहे हैं। बड़ी बात उन्होंने कही है, इसलिए ये अहम बात है क्योंकि Nitish Kumar और उनकी पार्टी जेडीयू ये मानती रही है कि NRC का मुद्दा बिहार से जुड़ा हुआ नहीं है और उस एक तरह से इन दोनों पार्टियों, जेडीयू और बीजेपी, इन दोनों पार्टियों के बीच ये विषय विवादित रहा है। हम आपको बता दें कि लगातार कई ऐसे मुद्दे आते रहे हैं जिसपे बीजेपी और जेडीयू के अंदर मतभेद पहले से रहे थे। हालांकि उन सब पर अब एक तरह से पटापेक्ष हो गया है, क्योंकि हम बात कर रहे हैं तीन तलाक की, हम बात कर रहे हैं धारा तीन सौ सत्तर हटाए जाने की। इन दोनों मामलों में अब कहीं ना कहीं कोई बहस रही नहीं है। लेकिन अब तीसरा मामला NRC का है। अब देखना होगा कि जेडीयू का इस मामले में क्या रुख रहता है, ये अहम होगा क्योंकि बीजेपी लगातार इस मुद्दे को यहाँ छेड़ने की कोशिश कर रही है। बीजेपी के जो केंद्रीय मंत्री हैं बीजेपी के गिरिराज सिंह, आज उन्होंने राकेश सिन्हा जो संघ के विचारक है उनके एक ट्वीट को रिट्वीट किया और रिट्वीट किया। इस ट्वीट में जो राकेश सिन्हा ने किया है वो ये किया है कि क्या बिहार के सीमांचल के इलाकों में NRC की जरूरत है।
NRC, और उन्होंने एक तरह से इस पर सर्वे करने की कोशिश की है, जनमत की राय लेने की कोशिश की है, यानी केंद्र से लेकर के, केंद्र में गिरिराज सिंह से लेकर के बिहार में विनोद सिंह तक इस बात की चर्चा कर रहे हैं कि NRC बिहार में जरूरी है। अब सवाल यह है कि जेडीयू इस पर क्या रुख अपनाती है, क्योंकि बीजेपी ऐसा लगता नहीं कि फिलहाल इस मुद्दे पर चुप होने वाली है। शैलेंद्र, बीजेपी मुद्दा छेड़ चुकी है, जेडीयू का क्या पक्ष हो सकता है, क्या रुख हो सकता है इसको लेकर के?
देखिए, जेडीयू ने साफ तौर पर कह दिया है कि बिहार में कोई भी ऐसे व्यक्ति नहीं रह रहे हैं जो बाहर से हैं और अवैध तरीके से यहाँ बिहार में कोई रह रहा है। ये साफ तौर पर बिहार सरकार के मंत्री हैं श्याम रजक, उन्होंने कल कहा और उन्होंने कहा कि जो लोग इसकी मांग कर रहे हैं कि बिहार में NRC लागू हो, खासतौर पर सीमांचल इलाकों में इसके लिए अभियान चलाया जाए, वो लोग कहीं ना कहीं भड़काऊ राजनीति कर रहे हैं और जो कि बिहार में जब तक Nitish Kumar हैं, ये संभव नहीं है कि बिहार में किसी तरीके से भड़काऊ राजनीति को बढ़ावा दिया जाए। खासतौर पर देखिए, कई ऐसे मुद्दे हैं जिन मुद्दों को लेकर के बीजेपी से जेडीयू का कहीं ना कहीं किनारा है उस मामले से लेकर के, लेकिन उससे बहुत फर्क नहीं पड़ रहा है। आप देख लीजिए, कई विवादित मुद्दे हैं जिसे जिस पर बीजेपी ने, केंद्र सरकार ने उस उन, उन, उन मुद्दों पर जो उसे फैसला लेना था वो ले लिया, लेकिन उसके बाद भी जेडीयू बहुत चाह करके बहुत कुछ नहीं कर पाई। तो ऐसे परिस्थिति में अब एक NRC का बड़ा मुद्दा आ रहा है। खासतौर पर सीमांचल के इलाके में शुरू से कहा जाता है कि बड़े पैमाने पर जो बांग्लादेशी हैं वो वहाँ आकर के शरणार्थी के तरीके से वो रह रहे हैं और अब, अब वो एक तरीके से भारतीय हो गए हैं। जेडीयू चाहती है कि जो लोग यहाँ आ, आ गए हैं, बरसों से यहाँ रह रहे हैं, उन्हें रहने दिया जाए, अब उन्हें यहाँ से हटाया न जाए क्योंकि वोट बैंक का मामला है। लेकिन जो बीजेपी है वो इस, इस जिद पर अड़ी है कि जब आसाम में ये हो सकता है तो बिहार में क्यों नहीं हो सकता और ख़ासतौर पर सीमांचल में इसे क्यों नहीं लागू किया जा सकता है। तो इस बात को लेकर के दोनों में जीत है। हालांकि देखना होगा कि जब बड़े पैमाने पर अभी जो कहा जा रहा है, अभी सिर्फ बयानबाजी बीजेपी के नेताओं के द्वारा हो रही, तो वो बयानबाजी जब किसी फैसले का रूप लेती है उस वक्त देखना होगा कि Nitish Kumar क्या करते हैं, उस वक्त क्या Nitish Kumar का स्टैंड होता है इस बात को लेकर के, क्योंकि बाकी जो मुद्दे हैं वो सीधे बिहार से जुड़े मुद्दे नहीं थे। तीन तलाक का मुद्दा हो सीधे बिहार से जुड़ा नहीं था, 370 का मुद्दा हो सीधे बिहार से जुड़ा हुआ नहीं था, हालांकि उसमें उन्होंने विरोध किया। लेकिन जब NRC का मुद्दा आएगा तो उसमें देखना होगा कि चूंकि ये सीधे तौर पर बिहार से जुड़ा हुआ मुद्दा और बिहार के लिए डिमांड अब किया जा रहा है, तो कहीं ना कहीं अब देखना होगा कि अब इस मामले में Nitish Kumar क्या करते हैं, जो तमाम चीज़ों पर।
क्या क्या करते हैं, क्योंकि सीधे तौर पर आ, ये कह सकते हैं कि जेडीयू के जो वोटर है उन पर हमला है। अब जरा समझ ले कि NRC है क्या। राष्ट्रीय नागरिकता रजिस्टर।
इस, इसको लेकर के असम में काम किया जा रहा है, असम में इसका फाइनल ड्राफ्ट तैयार किया जा रहा है और ड्राफ्ट इस आधार पर तैयार किया जा रहा है कि 1971 से पहले जो भी शरणार्थी यहाँ आए असम में, उनको एक तरह से यहाँ पे नागरिकता देने की बात कही जा रही है। लेकिन उसके बाद जो जनसंख्या आई है, उसके बाद जो भीड़ आई है, उसका क्या, वो यहाँ के नागरिक नहीं है, ये कहा जा रहा है। और इसी को लेकर के एक तरह से चर्चा चल पड़ी है। 1971 के बाद जो लोग आए उनकी पहचान की जा रही है और उनको पहले तो उनको उनकी पहचान की जाएगी, नागरिकता रजिस्टर से उन्हें हटाया जाएगा और उसके बाद उन्हें बाहर का रास्ता दिखाया जाएगा, ऐसा माना जा रहा है। हालांकि फाइनल ड्राफ्ट अभी असम में तैयार जो हुआ है उस पर भी कई चीजें करनी है, उसमें भी समीक्षा होनी है, उसको लेकर के भी आगे उसको उसको आ, आ, उसके खिलाफ अपील में जाया जा सकता है। अभी बहुत सारी संभावनाएं वहां भी खुली हुई है, लेकिन चूंकि अब ये मुद्दा छिड़ गया है, अब ये मुद्दा बहस में हो चला है, इसलिए अब इस पर पश्चिम बंगाल और उसके बाद बिहार, चूंकि बिहार भी बांग्लादेश से सटा हुआ इलाका है, यहाँ भी पलाय वहां से आए हैं लोग, ये माना जाता है, इसलिए इस पर एक चर्चा छिड़ी है। जान लेते हैं अशोक मिश्रा जी से, क्या कहेंगे, ये जो मुद्दा है लग नहीं रहा है कि फिलहाल थमने वाला है, इसको बीजेपी कहीं ना कहीं गर्म करेगी?
देखिए, 1971 में भारत और पाकिस्तान के बीच जो युद्ध हुआ था और एक नया नया देश बना था बांग्लादेश, तो उस युद्ध के दौरान ही भारी संख्या में बांग्लादेशी शरणार्थी भारत आए थे। भारत सरकार ने, तत्कालीन जो भारत की सरकार थी, श्रीमती इंदिरा गांधी वहाँ की उस समय प्रधानमंत्री थी, और तत्कालीन प्रधानमंत्री ने उन लोगों को भारत में जगह दी थी। और इसी को लेकर के असम में सबसे पहले ये मुद्दा बीजेपी ने उठाया था और पिछले विधानसभा चुनाव में बीजेपी ने इस मुद्दे को जोर शोर से उठाया था। और आपको याद होगा कि जिस समय असम का चुनाव था उस समय बांग्ला असम के जो नेता हैं, असम गण परिषद के भृगु कुमार फूकन आए थे, मुख्यमंत्री Nitish Kumar से मुलाकात की थी और उस समय NRC का विरोध वहाँ के जो गैर बीजेपी के दल थे उन्होंने विरोध किया था और जदयू ने उस समय एक कदम उठाया था और दो अपने प्रतिनिधि को भेजा गया था, भेजा था असम। वहाँ उन लोगों का जो धरना था उस पर जदयू ने उस धरना का समर्थन दिया था। अब वह लिस्ट बन गई है, वहाँ की सरकार ने एक लिस्ट बनाई है। उस लिस्ट के मुताबिक 1971 के बाद जो लोग हैं उनको वहाँ की सरकार, अभी की सरकार, अभी चूंकि वहाँ बीजेपी की सरकार है, तो वहाँ की सरकार उनको बाहरी मान रही है और उसे किसी भी कीमत पर असम के मतदाता सूची में उसको शामिल करने की बात नहीं कर रही है। और उनको वो मानती है कि उनको जो असम के मूल निवासी हैं उनको जो अधिकार मिला है वो अधिकार उनको नहीं मिलना चाहिए। ठीक बिहार में भी वही स्थिति है। बिहार चूंकि आपने पहले ही कहा है कि बंगाल से सटा हुआ इलाका है, सीमावर्ती इलाका है, किशनगंज, अररिया, पूर्णिया और कटिहार, और वहाँ भी बांग्लादेशी शरणार्थी भारी संख्या में है। और अब, अब तो स्थिति ये हो गई कि किशनगंज में अल्पसंख्यकों की संख्या 60% से ज़्यादा हो गई है। और आपको याद होगा कि देश में जब अल्पसंख्यक जिला के लिए केंद्र सरकार ने सबसे ज़्यादा अगर सहयोग की बात की थी तो उसमें से बिहार के जो है इन इलाकों के जिले उसमें से चुने गए थे। और बीजेपी की जो अनुषंगिक इकाई है एबीवीपी, वो लगातार इस पर लड़ती रही है और बराबर चिकन नेक के को वह क्षेत्र मानती है और एबीवीपी वहां पर लगातार बांग्लादेशी घुसपैठियों को निकालने की मांग करती रही है। तो बीजेपी का उन जिलों में अस्तित्व इसी को लेकर के है। आप जो देखते हैं कि वहाँ हिंदू और मुस्लिम जो करता है उसके पीछे यही है कि बीजेपी वहाँ पे जो बांग्लादेशी शरणार्थी हैं या जो बाहरी अल्पसंख्यक हैं उसको किसी भी कीमत पर निकालना चाहती है। लेकिन बिहार में ये कठिनाई है चूंकि वहाँ पे उनका आधार कार्ड बन गया है, उन, उन, उनका मतदाता सूची में उनका नाम है। असम में ये दिक्कत थी, असम में बहुत लोगों का था, लेकिन अभी जो आप देख रहे हैं कि छः लाख से ज़्यादा वहाँ का रहा है कि हिंदू को भी नहीं मिला, तो वहाँ सारे लोगों को मतदाता सूची में नाम नहीं है या आधार कार्ड में नाम नहीं। तो ऐसी परिस्थिति में बिहार में ये टफ है। और बिहार में बीजेपी की केवल सरकार नहीं है, ये भी समस्या है। तो असम में सरकार थी तो वहाँ, यहाँ Nitish Kumar की सरकार है और Nitish Kumar ने सीमांचल के इलाके में भी देख लिया आपने कि उस इलाके में भी अपनी उम्मीदवारी दे करके उन्होंने चुनाव फतह हासिल कर लिया। इसलिए ये राजनीतिक मुद्दा है ही, लेकिन उसके साथ जो तकनीकी समस्या है वो समस्या है कि वहाँ जो उस इलाके में किशनगंज, अररिया, पूर्णिया और कटिहार, ये जो चार जिले हैं, इन चार जिलों में जो अधिकांश आबादी है जिसको बीजेपी या एबीपी या, या उसके जो अनुषंगिक इकाई है वो जो बाहरी मानती हैं, उन लोगों को मिला हुआ है नागरिकता प्रमाण पत्र। तो ऐसी परिस्थिति में इसलिए कठिनाई।
नागरिकता पर, हालांकि इसको लेकर के एक बहुत स्पष्ट तौर पर नहीं है, क्योंकि 1971 ये ये जो बात कही जा रही है उसमें बहुत इंपॉर्टेंट ये है, महत्वपूर्ण ये है कि 1971 के पहले ये आ चुके थे और इन्हें यहाँ पर रहने की जगह मिल गई थी। ये भी उन्हें कहीं ना कहीं स्थापित करना होगा, बताना होगा और इसके प्रमाण देने होंगे और उसी के आधार पर NRC की जो सूची है उसमें उन्हें जगह दी जाएगी। तो जाहिर तौर पर अगर ये रजिस्टर यहाँ बनाया जाता है, NRC यहाँ आता है और उसकी सर्वे यहाँ होती है, तो वो किशनगंज में भी समस्याएं खड़ी होंगी। अब ये देखना है कि जेडीयू इसको लेकर के कैसे रिएक्शन देती है, किस तरह से प्रतिक्रिया या किस तरह से इस पर आगे बढ़ती है, क्योंकि बीजेपी ये मानती रही है कि ये ये जो इलाका है और यहाँ पे जिस वोट जिस वोट, जिन वोटरों की संख्या को लेकर के बात चल रही है, अल्पसंख्यक वोटरों की, वो उनका वोटर नहीं रहा है। और जेडीयू इन वोटरों को लेकर के काफी संवेदनशील रही है, उनको लेकर के वो हमेशा ये मानती रही है कि ये इन, उनके वोटर है और ये जताने की कोशिश करती रही है। और यही वजह है कि जेडीयू ने तीन तलाक से लेकर के धारा 370 जैसे मुद्दे पर भी, जहां जो सीधे तौर पर बिहार में प्रभावित नहीं होता था, उन मुद्दों पर भी अपनी राय रखी थी। अब ये मुद्दा NRC का जो मुद्दा है उससे बिहार भी प्रभावित होगा, सीधे तौर पर जेडीयू के वोट प्रभावित होंगे, इसलिए बीजेपी के इस मुद्दे पर जेडीयू के साथ तनाव जाहिर तौर पर आने वाले दिनों में दिख सकता है। ये बेहद स्पष्ट तौर पर कहा जा सकता है और देखना ये होगा कि इसको लेकर राजनीति किस तरफ आगे बढ़ती है, क्योंकि जिस तरह से आज जो बीजेपी कोटे से बिहार सरकार में मंत्री है विनोद सिंह, उन्होंने ये कहा, उन्होंने ये दावा किया कि करीब 35 से 40 लाख बिहार में बांग्लादेशी शरणार्थी हैं और किशनगंज में करीब इनकी संख्या तिहत्तर फीसदी है। एक बहुत बड़ी बात उन्होंने कही है और वो ये कह रहे थे कि इसको लेकर के वो केंद्र सरकार से भी बात करेंगे, वो कहेंगे कि सर्वे की शुरुआत यहाँ से की जाए, यानी ये मुद्दा आगे बढ़ने वाला है। अब देखना ये होगा कि किस तरह से दोनों ही पार्टियां, जो सहयोगी पार्टियां हैं, वो किस तरह से इस पर आगे बढ़ती है। जहां तक बात आरजेडी की है, कांग्रेस की है, कांग्रेस स्पष्ट तौर पर इसके खिलाफ रही है, NRC के खिलाफ रही है। आरजेडी ने भी इसे कहा है कि वो कुछ लोगों को परेशान करने की कोशिश की जा रही है। तो दो जो विपक्षी पार्टियां हैं वो तो स्पष्ट है, लेकिन जेडीयू का स्टैंड यहाँ देखना होगा और हो सकता है कि आने वाले दिनों में दोनों पार्टियों के बीच इसको लेकर के तनाव बढ़े। बहरहाल हम आपको ये बता दें कि बीजेपी में कल एक अहम बैठक होनी है। बीजेपी के प्रभारियों, जो चुनाव प्रभारी हैं और जो उनके है महत्वपूर्ण पदाधिकारी हैं, उन सब की कल बैठक होनी है और इस बैठक के बाद एक कोर कमेटी की भी बैठक होनी है और हो सकता है इस कोर कमेटी की बैठक के बाद मुख्यमंत्री से भी बातचीत करने की कुछ कोशिश की जाए। और ये माना जा रहा है कि ये जो विषय है NRC, उसको लेकर के भी चर्चा हो सकती है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण बात है जो हम आपको बताना चाह रहे थे। इसके अलावा हम बता दें आपको कि डिप्टी सीएम जो सुशील कुमार मोदी है वो मंगोलिया के दौरे पर है और वो आज वहाँ, वहाँ के लिए रवाना हो गए हैं। वो 10 तारीख को पटना लौटेंगे। अब तो इन जो पूरा घटनाक्रम है NRC का और जो बहस है जिसको लेकर के हो सकता है आने वाले दिनों में चर्चा हो, इन सब के बीच उप मुख्यमंत्री यहाँ नहीं होंगे, ये भी एक महत्वपूर्ण बात है। अब आपको बता दें कांग्रेस को लेकर के, कांग्रेस के आ, फिर से पुराने दिन वापस आ रहे हैं कह सकते हैं, क्योंकि loksabha चुनाव के बाद आ, जो हार हुई थी loksabha चुनाव में कांग्रेस की, बिहार कांग्रेस की, उसके बाद काफी फेरबदल दिखा गया था। शक्ति सिंह गोहिल ने प्रभारी का पद छोड़ दिया था, शकील अहमद ने विद्रोह करके पार्टी के खिलाफ जाकर के चुनाव लड़ा था निर्दलीय के तौर पर, उनकी वापसी के संकेत मिल रहे हैं। शक्ति सिंह गोहिल फिर से प्रभारी बन गए हैं। कांग्रेस पुराने ढर्रे पर आ रही है शैलेंद्र।
देखिए, कांग्रेस पार्टी में भी कहीं ना कहीं जो आरोप लगते रहा है कि पारिवारिक पार्टी है और जो गांधी परिवार, सोनिया गांधी, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी जो फैसला लेंगे वही होता आया है और वही एक बार फिर से देखने को मिल रहा है। राहुल गांधी के इस्तीफे के बाद सोनिया गांधी को कमान दी गई। जब सोनिया गांधी को कमान दिया गया तो पहले से जो राहुल गांधी ने जो अपनी पूरी टीम तैयार की थी पूरे देश में, उसमें राहुल गांधी के इस्तीफे के बाद इन, इन लोगों ने भी अपना अपना इस्तीफा भेज दिया था सहानुभूति के लिए कि हम राहुल गांधी के साथ खड़े हैं। लेकिन जिन लोगों ने भी इस्तीफा भेजा था वो ऊपरी मन से भेजा था। उन लोगों ने वो कहीं ना कहीं डरे सहमे भी रहते थे कि जो इस्तीफा भेज दिया कहीं ऐसा ना हो कि फिर से आ, उनकी कुर्सी चली जाए संगठन में जो उन्हें पद मिला है। लेकिन जब सोनिया गांधी ने कमान संभाला तो धीरे धीरे से वैसे लोग जिन्होंने इस्तीफा दिया था या फिर जो राहुल गांधी के साथ खड़े थे कि नहीं राहुल गांधी ने इस्तीफा दिया तो हम भी इस्तीफा दे देंगे, वैसे लोग लोगों की वापसी हो रही है। वैसे लोगों का जो उन्होंने पत्र भेजा था आला कमान के पास इस्तीफे के लिए, वो स्वीकार नहीं किया गया और उन्हें बहाल कर दिया गया है। तो कहा जा सकता है कि कुछ बदला नहीं है, जो पहले जैसे था चीज़ें वही हैं, बस सिर्फ कहने के लिए है कि फिर से मदन मोहन झा की कुर्सी बच गई या फिर कह लिया जाए कि बिहार प्रभारी की कुर्सी बच गई, क्योंकि राहुल गांधी ने जो टीम तैयार की थी उस टीम को सोनिया गांधी भी चाहती हैं कि वही टीम को लेकर के वो आगे चलें। राहुल गांधी के बनाए हुए टीम में कोई छेड़छाड़ ना हो और जब फिर से संगठन चुनाव होगा या फिर से जब प्रभारी बदले जाएंगे और अध्यक्ष बदले जाएंगे तब उस वक्त देखा जाएगा। लेकिन अभी जो सिस्टम है वो सिस्टम चलते रहना चाहिए। वहीं दूसरी ओर देखिए जो शकील अहमद का मामला है वो थोड़ा दूसरा मामला है। शकील अहमद ने निर्दलीय चुनाव लड़ा था महागठबंधन महागठबंधन से हटकर, और उसमें कांग्रेस के कुछ नेताओं ने उनके लिए प्रचार भी किया था। जैसे भावना झा की हम बात कर लें तो खुल करके उन्होंने प्रचार किया था, जिस जिस पर बाकी जो महागठबंधन के जो कांग्रेस के जो सहयोगी दल थे उन्होंने आपत्ति जताई थी, जिसके बाद कहा गया था कि नहीं शकील अहमद पार्टी में नहीं रहेंगे, नहीं तत्काल इन पर कार्रवाई की जाए या भावना झा पर कार्रवाई की जाए। तो इन लोगों को नोटिस जारी करके कहा जा सकता है कि एक सिंबॉलिक रूप से पार्टी से सस्पेंड कुछ दिनों के लिए किया गया था। बहुत ऐसा ऐसी कोई बहुत कड़ी कार्रवाई नहीं हुई थी, सिर्फ वो दिखावे की कार्रवाई थी। कांग्रेस पार्टी ने बहुत मन से ऐसा नहीं था कि कार्रवाई कर दिया, लेकिन अब चीज़ें लगता है कि ठीक हो रही हैं। आज शकील अहमद ने भी सोनिया गांधी से मुलाकात की है और उनका कहना है कि वो कांग्रेस में थे और कांग्रेस में रहेंगे। परिस्थिति ऐसी बनी कि उन्होंने चुनाव लड़ा, चुनाव लड़ने की बात अलग है। तो कहीं ना कहीं जो राहुल गांधी के इस्तीफा देने के बाद जो बवाल मचा था, लोगों के इस्तीफा देने का, सहानुभूति का, वो उससे समाप्त करने की कोशिश की जा रही है ताकि संगठन के जो लोग हैं वो खुल करके आगे काम कर सकें,
काम कर सके। लेकिन एक लिहाज से तो ये कह सकते हैं कि ढाक के तीन पात हो चुके हैं। loksabha चुनाव के बाद हार की समीक्षा हुई, इस्तीफों का दौर चला और उसके बाद फिर से वही दौर। आ, बात कर लेते हैं अवनीश से। अवनीश, इस दौर में जब इस्तीफों का दौर चला, समीक्षा हुई, फिर से अब वापसी की बात हो रही है, क्या कुछ बदल पाया है कांग्रेस में?
नहीं, बिल्कुल, कांग्रेस राहुल गांधी ने इस्तीफा दिया जब अपने अध्यक्ष पद से, तो ऐसे कयास लगाए जा रहे थे कि बिहार के प्रभारी और जो बिहार के जो प्रदेश अध्यक्ष है वो भी इस्तीफा देंगे। प्रभारी ने इस्तीफा दिया लेकिन इस्तीफा उनका मंजूर नहीं हुआ, फिर उनको पुनः बहाल कर दिया गया। तो मुझे लगता है कि कांग्रेस के जो पुराने कांग्रेसी हैं वो काफ़ी नाराज़ हैं बिहार के जो आला कमान है, जो बिहार के वैसे नेता जो दिल्ली रिपोर्ट करते हैं, चाहे गोहिल हो या मदन मोहन झा हो, अखिलेश सिंह हो, ये तमाम वैसे नेता हैं जो दिल्ली सीधे रिपोर्ट करते हैं। तो हमें लगता है कि बिहार के पुराने कांग्रेसी, चाहे शरणानंद सिंह हो, रामदेव राय हो या कई वैसे विधायक जो पुराने हैं, पुराने कांग्रेसी हैं, वो काफ़ी नाराज़ हैं इसको लेकर। तो हमें लगता है कि कांग्रेस में अभी भी कुछ बदला नहीं है, वैसे लोगों को ही फिर एक बार कमान दिया।
तो मतलब आ, आप ये कह सकते हैं कि आने वाले दिनों में जो विवाद है वो फिर से दिखेगा कांग्रेस?
हाँ बिल्कुल, देखिए विवाद जब भी बैठकें होती है कांग्रेस की तो वो विवाद दिखता है। तमाम बड़े कांग्रेसी नेता वो नहीं आ पाते हैं बैठक में, वो अपनी नाराजगी मीडिया के माध्यम से जाहिर करते हैं। तो हमें लगता है कि कांग्रेस में अभी भी कुछ बदला नहीं है और कांग्रेस चाहती भी नहीं है बदलना, क्योंकि कांग्रेस अगर चाहती तो कुछ बदलाव जरूर करती, लेकिन हमें लगता है कि कांग्रेस चाहती भी नहीं है कि यहाँ पे कुछ बदलाव हो।
यानी विधानसभा चुनाव में फिर वो नजारा दिखे तो आश्चर्य नहीं होना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल, देखिए कांग्रेस कभी भी यहाँ पर महागठबंधन में बी टीम ही रहेगी। कांग्रेस कभी भी ए टीम नहीं बनना चाहती है। कांग्रेस के जो नेता हैं वो नहीं चाहते हैं कि कांग्रेस जो है यहाँ मजबूत हो। भले ही 2015 में विधायकों की संख्या उनकी बढ़ गई, लेकिन हमें लगता है कि loksabha चुनाव में मात्र एक सीट वो जीत पाए। आने वाले समय में जो विधानसभा का चुनाव होगा उसमें भी कांग्रेस बी टीम ही रहेगी और कांग्रेस के लोग जो है वो नाराजगी जो है वो हमेशा हमें लगता है कि देखने को मिलेगा अभी। और।
जाहिर तौर पर अवनीश की जो बात है वो एनडीए के लिए बड़ी ही राहत की बात होगी, खुशी हो रही होगी एनडीए के लोगों को कांग्रेस में से जो कुछ खबरें आ रही है उसको लेकर के। अब बात कर लेते हैं बीजेपी की एक समारोह की। बीजेपी ने आज रामदेव महतो, स्वर्गीय रामदेव महतो की पुण्यतिथि मनाई, बारहवीं पुण्यतिथि थी उनकी और उन्होंने मनाई ये, और ये विद्यापति सभागार में ये आयोजन हुआ था जिसमें बीजेपी के कई बड़े नेता, मंत्री शामिल हुए थे। लेकिन इस पूरे समारोह में चर्चा का विषय रहे बीजेपी के एक पूर्व विधान पार्षद बालेश्वर भारती। बालेश्वर भारती ने आज जो कहा मंच से वो आश्चर्यजनक बात था। उन्होंने कहा कि खुल करके ये बातें कही, बहुत लंबे समय बाद बीजेपी में इस तरह के सुर सुनाई पड़े। उन्होंने कहा कि बीजेपी अपने पुराने लोगों को भूल चुकी है, वो भूल चुकी है कि जो लोग पार्टी का झंडा लगातार ढोते आ रहे हैं उन्हें कुछ नहीं दिया जा रहा है, जो लोग नए नवेले आए हैं पार्टी में तुरंत आए हैं उन्हें कुर्सी दे दी जा रही है।
ये सब कुछ उन्होंने मंच से कहा, अपने भाषण में कहा। इस मंच पर सम्राट चौधरी भी मौजूद थे। जाहिर तौर पे उन्हें ये बात नागवार गुजरी। सम्राट चौधरी हाल ही में पार्टी में शामिल हुए हैं और उन्हें बीजेपी का उपाध्यक्ष, प्रदेश उपाध्यक्ष बनाया गया है। तो उन्हें नागवार गुजरी ये बात उनकी और उन्हें वो जब आए मंच पर तो उन्होंने अपने भाषण में यही कहा कि भले ही मैं पार्टी के लिए नया हूं, लेकिन मैंने पार्टी को मेहनत से सींचा है, मैं उसे तोड़ने की कोशिश नहीं कर रहा हूं। तो ये मंच पर बीजेपी के नेताओं में आज इस तरह से एक विवाद दिखा, जो बीजेपी के अंदर नए और पुराने का अंतर कला है वो आज मंच पर दिखा और इसको लेकर के लगातार बहस होती रहती है और लगातार बीजेपी के जो कार्यकर्ता हैं, कुछ नेता है, वो नाराजगी जताते रहते हैं। जिस तरह से नए लोग आते हैं, दूसरी पार्टियों से लोग आते हैं और उन्हें अचानक से पद मिल जाता है इसको लेकर के। चलिए अब बात कर लेते हैं कुछ और खबरों की। बात अनंत सिंह की, जिनको बुतरू ने फंसा दिया है। बुतरू, आपको बता दें कि वॉइस टेस्ट हुआ था अनंत सिंह का, वॉइस सैंपल का, आ, का उनका टेस्ट हुआ था और पुलिस मुख्यालय में हुआ था ये। और जो भोला सिंह है उनके आ, उनकी हत्या को लेकर के एक साजिश रचने का मामला जो वीडियो ऑडियो एक वायरल हुआ था उसको लेकर के, और उसमें ये कहा जा रहा था कि भोला सिंह की हत्या की साजिश रची जा रही है। उन्होंने बातचीत की थी अपने कुछ गुर्गों से, उनकी गिरफ्तारी हुई और उसके बाद अनंत सिंह पर आरोप लगा, वो वॉइस सैंपल जो है वो लिया गया उनका और कहा यह जा रहा है कि वो वॉइस सैंपल मैच कर गया है, यानी उन्होंने जो कुछ बातें कही थी, बुतरू कही थी और दो तीन शब्द उन्होंने इस्तेमाल किए थे, उन सबको उनसे बुलवाया गया इस वॉइस सैंपल लेने के दौरान और ये सारी चीज़ें मैच कर गई हैं। तो अब अनंत सिंह के लिए एक जो मुश्किल है वो और बढ़ गई है। बात कर लेते हैं हम आलम से। आलम, अनंत सिंह के लिए क्या कुछ खबर है आपके पास?
देखिए, निश्चित तौर पर एक महीना पहले उनका ऑडियो वॉइस सैंपल टेस्ट हुआ था, एफएसएल की विशेष टीम ने लिया था, जिसमें पांच सदस्य थे। और लेने के बाद पुलिस के तरफ से अनंत सिंह के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन एफएसएल की टीम को दिया गया था। जैसे दो तीन चार वर्ड हम आपको बता दें, जैसे बुतरू, ए के फोर्टी सेवन, हमरा कुछ पता नहीं है, मार देबै, ये चार वर्ड थे। इन चार वर्ड में तीन वर्ड जो था जो बोला गया था कुख्यात भोला सिंह के ऑडियो में लल्लू मुखिया के साथ उनकी बातचीत थी, उसमें तीन वर्ड मैच कर गया। इसमें सबसे ज़्यादा जो वर्ड मैच किया वो मैच ये किया कि बुतरू और मार देवे। तो ये जो ये जो दो महत्वपूर्ण वर्ड थे, इन्हीं दोनों वर्ड के बीच, चूँकि एफएसएल को तो कोई जानकारी थी नहीं, जानकारी पूरी तरह से पुलिस के द्वारा दी गई थी। पांच वर्ड दिए गए थे पुलिस को कि इन्हीं वर्डों पर आप लगातार प्रेस कीजिएगा। अंततोगत अनंत सिंह फंस गए। उसके बाद इनकी आज रिपोर्ट कल शाम में पुलिस को सौंपी गई। आज माननीय न्यायाधीश के समक्ष रिपोर्ट जैसे ही गई, उसके बाद ग्रामीण एसपी से हमारी बातचीत हुई। ग्रामीण एसपी ने ऑफ द रिकॉर्ड स्वीकार किया कि अनंत सिंह का वॉइस सैंपल मैच कर गया। अब देखिए, अब अनंत सिंह के लिए दो परेशानियां हैं। पहला कि वो जो वॉइस सैंपल टेस्ट मैच कर गया, अब हत्या की साजिश। दूसरा सवाल कि जो तीन लोग गिरफ्तार हुए थे हथियार के साथ भोला सिंह की हत्या में, उसमें जो मुख्य साजिश करता था लल्लू मुखिया, जिसने सरेंडर किया, उसका जो कन्फेशनल बयान है वो बड़ा चौंकाने वाला है। उसने अपने दस लाइन के बयान में उसने स्पष्ट तौर पे कहा है कि साजिश पूरी तरह अनंत सिंह के आवास पर बनी थी, अनंत सिंह वहाँ थे, मैं भी वहाँ था। जिस दिन ये लोग हथियार निकले निकले थे वो लोग उन्हीं के आवास से निकले थे, उनके पास ए के फोर्टी सेवन था, उन्हें गोलियाँ दी गई थी, उनको इंस्ट्रक्शन पूरी तरीके से था, मैं उनका इंतजार कर रहा था एक स्थान पे, लेकिन सूचना लीक हो गई। अब सूचना कहाँ से लीक हुई, निश्चित तौर पर यह तो जांच का विषय है, ये तो अनंत सिंह के लोग जाने। सूचना लीक हुई और वो तीनों व्यक्ति पकड़े गए। तीनों पटना के शूटर थे और आम शूटर नहीं थे। ये लोग मंदिरी जिस समय कुख्यात था, अब तो नहीं है, जिस समय कुख्यात था उस समय ये लोग दोनों हाथ में पिस्टल लेकर के पटना में कई लोगों की हत्या कर चुके थे, तो इनके लिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं थी। और सीधे तौर पर इस पूरे मामले में उसने कहा है कि पूरे मामले में अनंत सिंह शामिल थे और मैं भी था। मैं वहाँ से जैसे ही वो लोग गिरफ्तार हुए, मैं जहाँ
तो ये अब अब क्या हो सकता है? अब जो अनंत सिंह पर कार्रवाई हुई, हालांकि वो फिलहाल जेल में ही है, लेकिन अब इस मामले में किस तरह से उन पर कार्रवाई हुई?
देखिए, अब दोनों दो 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 जगह से अनंत सिंह फंसे हैं। पहला तो यह है कि साजिश का पूरा मामला उन पर चलेगा और दूसरा यह है कि जो हथियार दिया गया, ठीक है, वो आईपीसी धारा में कन्वर्ट हो जाएगी। तो बचने के रास्ते बिल्कुल बंद हो चुके हैं, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट। देखिए, अगर लल्लू मुखिया का कन्फेशनल बयान नहीं आता तो एफएसएल पर सवाल आप उठाते तो एफएसएल हो सकता है कोर्ट में आप सुप्रीम कोर्ट जाते, हाई कोर्ट जाते, फिर टीम बनाई जाती, हो सकता है आगे क्या पॉलिटिकल इंटरफेरेंस होता, फिर मामला हो सकता है कुछ हो पाता। लेकिन अब जब लल्लू मुखिया ने यह कह दिया कि पूरे साजिश में अनंत सिंह थे, उनको पैसा दिया गया, हथियार दिया गया, हमको जानकारी थी, हम जहाँ खड़े थे वहाँ से हम भाग निकले, उसके बाद फिर हमने उनसे बात किया और वही उससे पहले और बाद दोनों ऑडियो।
यानी लल्लू मुखिया का जो बयान है वो अनंत सिंह के लिए मुश्किल बन गया है और इतनी बड़ी मुश्किल कि अब उनके लिए इसमें बचना मुश्किल हो चुका है। अब बात कर लेते हैं शिक्षक दिवस की। आज शिक्षक दिवस है और आज सरकार की तरफ से एक कार्यक्रम भी, सरकारी कार्यक्रम भी इस पर आयोजित किया गया जिसमें माननीय मुख्यमंत्री शामिल हुए। लेकिन आज सड़क पर भी हंगामा हुआ शिक्षक दिवस के मौके पर। नियोजित शिक्षक आज सड़क पर उतरे थे, समान वेतन समान काम को की मांग को लेकर के वो मांग कर रहे थे कि उनकी मांग पूरी की जाए और वो सड़क पे प्रदर्शन कर रहे थे। एक तरफ सरकारी कार्यक्रम चल रहा था तो सम्मान करने का, शिक्षकों को सम्मानित करने का कार्यक्रम चल रहा था, तो दूसरी तरफ सड़क पर हंगामा चल रहा था। पहले जान लेते हैं सरकारी कार्यक्रम में क्या कुछ हुआ, मुख्यमंत्री ने क्या कुछ कहा शिक्षकों के लिए, जान लेते हैं अशोक मिश्र जी से। अशोक मिश्र जी, क्या कहा आज मुख्यमंत्री ने नियोजित शिक्षकों के लिए?
देखिए, पूर्व राष्ट्रपति सर्वपल्ली राधाकृष्णन के जन्मदिन पर ये शिक्षक दिवस का आयोजन होता है और एक सरकारी समारोह का आयोजन किया जाता है। इस अवसर पर एक राजधानी पटना के एसके मेमोरियल में कार्यक्रम आयोजित था और यहाँ पे 20 शिक्षकों को भी सम्मानित किया गया था। लेकिन अपने संबोधन में मुख्यमंत्री ने जो इशारों इशारों में नियोजित शिक्षकों पर भी जमकर निशाना साधा। मुख्यमंत्री ने कहा कि इस आज शिक्षक दिवस है और हम चाहते हैं कि बिहार में पहले शिक्षा जो था वो एक तरह से कह सकते कि थे कि शिक्षा की स्थिति अच्छी नहीं थी और स्कूलों में शिक्षकों की संख्या काफ़ी कम थी, शिक्षकों का अभाव था। तो हमने शिक्षकों की नियुक्ति की और मुख्यमंत्री ने बताया कि किस तरह बिहार में पंचायती राज लागू हुआ जब हम यहाँ पे आए और पंचायती राज व्यवस्था में ही शिक्षकों की नियुक्ति का अधिकार दिया गया है। तो हमने पंचायत और नगर निकायों को इसका अधिकार दिया था और इस पर शिक्षकों की नियुक्ति की गई। लेकिन जिस समय नियुक्ति की गई थी उस समय चार हज़ार रुपये महीने पर हमने उनको नियुक्त किया था। और उस समय जो नियुक्ति की गई थी उसको लेकर के विपक्षी दल के नेताओं ने किस तरह से कहा था कि ये शिक्षक किसी काम के लायक नहीं है, इनमें कोई योग्यता नहीं है। लेकिन उस समय भी हमने इनका पक्ष लिया था और स्थिति ये हुई कि पैसा तो हमने बढ़ाया ही और जो सातवां वेतन आयोग की रिपोर्ट आई उसके बाद हमने इन शिक्षकों को भी उसका लाभ दिया। लेकिन समान काम समान वेतन को लेकर के ये लोग सुप्रीम कोर्ट तक गए और वहाँ सुप्रीम कोर्ट में हमारे खिलाफ यानी कि राज्य सरकार के खिलाफ इन्होंने बड़े बड़े वकील रखे, लेकिन फिर भी इनको सफलता नहीं मिली और ये लौट करके चले आए। आज फिर वो सड़क पर उतरे हैं। आप डिमांड कीजिए, डिमांड करने में कोई कोताही मत कीजिए, लेकिन मेरी इच्छा है कि आप पढ़ाइए, हमारी इच्छा है कि सबसे पहले आप पढ़ाइए। और मुख्यमंत्री ने इशारों इशारों में तंज कसते हुए भी कहा कि नौकरी हमने ही दी है और आपकी जो का जो डिमांड है उसको पूरा भी हम ही करेंगे, दूसरा कोई पूरा नहीं कर सकता, भले इस पर सियासत जो हो। तो मुख्यमंत्री के दिल में एक दर्द छलका कि शिक्षक दिवस के अवसर पर कि जिसको उन्होंने नियुक्ति दी, जिन्हें उन्होंने सारी सुविधाएं दी, लेकिन वो भी आज उनके खिलाफ में नारेबाजी कर रहे हैं। तो दोनों काम किया मुख्यमंत्री ने, उनको पुचकारा भी, उनको धमकाया भी, इशारों इशारों में उनको कहा भी कि सड़क पर आप उतरिएगा, लेकिन जब तक हम नहीं चाहेंगे तब तक आपको कुछ नहीं मिल सकता है। तो इसलिए आप बच्चे को सबसे पहले पढ़ाइए, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा दीजिए और फिर सरकार इस पर विचार करेगी। फिर कृष्णनंदन वर्मा जो शिक्षा मंत्री हैं, उन्होंने भी साफ तौर पर हाथ दोनों खड़े कर लिए और कहा जब सुप्रीम कोर्ट ने उनको समान काम समान वेतन देने से मना ही कर दिया है तो ऐसी परिस्थिति में हम उनको कुछ नहीं दे सकते हैं, नहीं तो ये कोर्ट की अवमानना होगी। तो इस तरह से मुख्यमंत्री और शिक्षा मंत्री ने साफ तौर पर कह दिया है।
हाथ खड़े कर दिए नियोजित शिक्षकों को, साफ तौर पे मैसेज दे दिया कि आप चाहे जितने प्रदर्शन कर ले उससे कोई असर नहीं होना है, हम चाहेंगे तभी होगा और हम तभी चाहेंगे जब आप काम करेंगे। चलिए, प्रदर्शन किस तरह का रहा ये जान लेते हैं। शैलेंद्र, संक्षेप में आपसे जानना चाहेंगे प्रदर्शन का कितना असर रहा पटना में?
देखिए, खासतौर पर गर्दनीबाग का जो पूरा इलाका है, उस इलाकों उस इलाके के देखिएगा तो आप हर ओर सिर्फ और सिर्फ शिक्षक ही नजर आ रहे थे। हालांकि शुरू में एक लोग ये चर्चा जरूर कर रहे थे कि आज लगता है कि शिक्षकों का एक बार फिर से राजधानी पटना में उग्र प्रदर्शन होगा और हो सकता है कि इसमें पुलिस को काफ़ी बल का प्रयोग करना पड़ सकता है। लेकिन जैसे जैसे दिन बीतता गया, शिक्षकों का जो आंदोलन है वो कहीं ना कहीं ठंडा पड़ते गया और जो शिक्षक दूर दूर से आए थे वो धीरे धीरे अपने घर को जाने लगे। संजय गांधी स्टेडियम में शिक्षकों ने आंदोलन करने के लिए जगह मांगी थी, सरकार ने अलॉट भी कर दिया, लेकिन अचानक एक दिन पहले उसमें तालाबंदी कर दी गई। कहा गया कि नहीं, आप इसमें आंदोलन नहीं कर सकते हैं। तो उसके बाद शिक्षकों ने गर्दनी बाग के पूरे इलाकों को चुना और अलग अलग जगह, कहा जा सकता है कि टुकड़ों में, जत्थे में, हर जगह जहां शिक्षकों की एक जगह संख्या थी वो वहीं पर धरने पर बैठ गए। काफ़ी देर तक ये ड्रामा जो है वो चलता रहा। पुलिस से कई बार नोकझोंक भी हुई, कई बार शिक्षकों का जो कई गुट है वो स्टेडियम में घुसने की कोशिश करता रहा, लेकिन बाद में पुलिस के समझाने के बाद और फिर शिक्षक जो है वो काफ़ी उग्र नहीं हुए। उन्होंने आंदोलन किया, सरकार के खिलाफ नारेबाजी की और वो चले गए। तो कहा जा सकता है कि जो आंदोलन था, आंदोलन तो उन्होंने किया, काफ़ी संख्या में आए थे शिक्षक। कहा जा सकता है कि यदि आप पटना की बात करें तो पटना हज़ारों की संख्या में शिक्षक आए थे। उन्होंने आंदोलन भी किया, अपनी बातों को भी रखा और जो मैसेज देना था सरकार के खिलाफ में वो उन्होंने दे दिया।
मैसेज दे दिया, हालांकि वो उग्र नहीं हुआ और इसकी संभावना, उग्र होने की संभावना प्रशासन को पहले से थी, इसीलिए प्रशासन ने जिस तरह से पहले दी जगह फिर उसको रद्द कर दिया और उसको लेकर के काफी अलर्ट थी प्रशासन, पूरा प्रशासन अलर्ट था। और हालांकि इस प्रदर्शन का असर थोड़ा बहुत पटना पे भी दिखने को मिला, क्योंकि पटना में कई जगह आज जबरदस्त जो है वो ट्रैफिक जाम की स्थिति दिखी, कई जगहों पे दिखी और इससे लोगों को परेशानी जरूर हुई। अब बात कर लेते हैं डेंगू की, जिसका प्रकोप बिहार में बढ़ता जा रहा है। पटना में भी मामले सामने आ रहे हैं, लेकिन लगता नहीं है कि नगर निगम इसके लिए तैयार है। हम जान लेते हैं मिशाल से। मिशाल, क्या तैयारी है कुछ, क्योंकि डेंगू एक बार फिर दस्तक दे चुकी है।
देखिए, बात जब डेंगू डेंगू की होती है तो नगर निगम की तरफ से ये कहा जाता है कि फॉगिंग करेंगे। लोग भी ये कहते हैं कि फॉगिंग नहीं हो रही है, लेकिन एक बात साफ कर देना चाहूँगा कि सिर्फ फॉगिंग से डेंगू का इलाज नहीं होता। उसके लिए जो उनका उसका लार्वा होता है उसके लिए अलग से जो दवाइयाँ आती हैं वो डालनी होती है, जो कि अभी तक पटना नगर निगम की तरफ से शुरू नहीं की गई है। और अभी तक अगर बात की जाए सिर्फ पटना के पीएमसीएच की, तो पूरे बिहार के अलग अलग जिलों से, चाहे बात सुपौल की करें, सीतामढ़ी की करें, गया की करें या पटना की करें, यहाँ से एक सौ छियालीस से ज़्यादा मामले जो हैं पीएमसीएच में सिर्फ आ चुके हैं पॉजिटिव मामले। तो आप अंदाज़ा लगा सकती हैं कि स्थिति जो है अब जो है धीरे धीरे जो है विकराल रूप लेती जा रही है। पटना में पिछले 24 घंटों की बात करें तो तकरीबन 19 के आसपास जो है डेंगू के जो है वो मरीज आ चुके हैं पीएमसीएच में। ये सिर्फ पीएमसीएच का आंकड़ा है, मैं एक बात साफ कर दूं। पटना में और भी कई अलग अलग अस्पताल हैं। प्राइवेट अस्पताल में तो जो लोग जाते हैं उनका आंकड़ा भी नहीं आ पाता है, लेकिन अगर पीएमसीएच की बात करें तो पटना के पीएमसीएच और एनएमसीएच, ये दो जगह पे जो जांच लेबोरेटरी सिर्फ यहीं पे जांच होती है सरकारी अस्पतालों में, और यहीं से जो है जांच रिपोर्ट सामने आती है। तो ये जो मैं आपको बता रहा हूँ पीएमसीएच की रिपोर्ट है, 146 अभी तक हो चुका है। हालांकि इस पूरे मामले को लेकर अस्पताल प्रबंधन ने भी साफ कहा है कि उनकी तरफ से तैयारी है, मरीज जो आते हैं, क्योंकि हर मरीज जो आते हैं वो सीरियस नहीं होते हैं, लेकिन जो भी मरीज सीरियस हैं उनके लिए जो है वहाँ प्लेटलेट्स की पूरी व्यवस्था है, किट्स की जो है वो पूरी व्यवस्था है जाँच के लिए। तो तमाम तो तैयारियाँ पीएमसीएच अपनी तरफ से कर रही है, लेकिन जब मामला बढ़ता है तभी ये तैयारियां देखने को मिलती हैं।
नहीं देखने को मिलती हैं, तब उसका असर नहीं दिखता है। जाहिर तौर पर रोकथाम की जरूरत है और रोकथाम अभी तक चुस्त नहीं हो पाई है। यानी आने वाले दिनों में अगर डेंगू को लेकर के राजधानी और बिहार में स्थितियां गंभीर हो तो इससे शायद इनकार नहीं किया जा सकता है। जाते जाते एक अच्छी खबर आपको दे देते हैं। अच्छी खबर यह है कि आर ब्लॉक से दीघा की जो रोड बनाई जा रही है उसको लेकर के ये दावा किया गया है कि ये रोड समय से पहले पूरा कर लिया जाएगा और इसके जरिए जो यातायात है वो जल्द ही शुरू कर दिया जाएगा, ये कहा जा रहा है। और ये इस, इसका निरीक्षण किया गया और उसके बाद ये कहा गया है कि इसको जल्द ही पूरा कर लिया जाएगा। और कुछ आ,
समाज कल्याण मंत्री मंजू वर्मा के हस्बैंड को बेल दे दिया गया, पूर्व मंत्री।
और एक और खबर आपको दे दे, बड़ी खबर जान जाते जाते कि समा, पूर्व समाज कल्याण मंत्री मंजू वर्मा के पति को बेल दे दिया गया है। आपको बता दें कि उनको बालिका गृह मामले में जिस तरह से पूरा मामला सामने आया था उसके बाद उनको जेल जाना पड़ा था। आर्म्स एक्ट का भी मामला उन पर लगा था और इन सब मामलों के बाद आज उन्हें पटना हाईकोर्ट से बेल दे दिया गया है। ये बड़ी खबर है और अभी की बड़ी खबर है, इसलिए हम आपको इस ये जानकारी दे रहे हैं। तो फेसबुक लाइव पे आज इतना ही, कल फिर बड़ी खबरों के साथ आपके साथ होंगे। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।